थाना गाजी पुलिस ने एक ऐसे एडवोकेट को गरपतार किया है जो सराप पीकर एक गरीब परिवार वालों को परहशान करता है और विरोध करने पर एडवोकेट होने का रोप दिखाता है थाना गाजी में पुलिस ने एक एडवोकेट को गरपतार किया है दरसल एडवोकेट पर आरोप है कि सराप पीकर एक गरीब परिवार के घर में जाकर महिलाओं और बालिकाओं के साथ गलत हरकते करता है वही पीडिता ने बताए कि नरेंदर और नंदा वकील आए दिन दो तीन लोगों के साथ सराप पीकर घर पर आ जाता है और हमारे साथ गलत हरकते करने लगता है विरोध करने पर अपना वकील होने का रोप जमाने लगता है वहीं पीडिता के पती ने बताए कि नरेंदर और नंदा वकील आई दिन दो-चार लोगों के साथ आता है और सराब के नसे में आकर घर में बहन बैटियों के साथ गलत हरकते करता है विरोध करने पर मारने पेटने पर उतार हो जाता है वहीं पुलिस ठाना ठाना गाजी में शिकायत करने पर पुलिस ने आरोपी को गरपतार कर लिया है नहीं जाएंगे पुलिस को फोन कर देना पुलिस हमारी मदद करती है बहुत परेसान करती है पुलिस भी नहीं आती जल्दी ची बड़ी निठे निठे पुलिस आती है हमारा कोई सुनाई नहीं करता है जल्दी ची और हम घर गिरसती हों वकीलों के भी इसको पुलिस पुल कई दिन लड़कों को लाके राता बहुत बोटे फिर गंदी गंदी नजरे रखता है और असा तरो गंदी और रात को भी आता ने दिन लगा दो तिन लड़कों साथ लेका तो नरेंदर वकील मैं भेत में साहा ता पुलिस को पून के पुलिस काफे दिल लेट आई पर रात को लेके गई रहाम को भी बंद कर दिया तो आप तो पीडित थे आपको भी बंद कर दिया अब साब वह उनका पावर है जाए